मित्रों, ज्ञान दर्शन वन औषध यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। मित्रों, आज हम आपको एक पेड़ पौधे से परिचित कराएँगे और इसके औषधीय गुणों के बारे में जानकारी देंगे। तो मित्रों, आइए जानते हैं वह पेड़ कौन सा है। वह पेड़ है झाऊ का पेड़। झाऊ हमारे भारत में नदियों के किनारे रेतीली भूमि पर पाया जाता है। झाऊ झौआ के नाम से जाना जाता है। इस पेड़ की ऊंचाई लगभग 10 से 12 फीट ऊँची होती है, इससे ज़्यादा ये नहीं होता है। ये झाड़ी नुमा पेड़ होता है और इस पेड़ को अंग्रेजी में Tamarisk मेना नाम से जाना जाता है। इसको अंग्रेजी में Tamarisk मेना नाम से जाना जाता है। लेकिन मित्रों, झाऊ के अनगिनत फायदे हैं। यह हमारे शरीर में कई प्रकार की बीमारियों को ठीक करने में मददगार है। झाऊ का पेड़ एक प्रकार की शर्करा देता है, यानी शक्कर निकलती है इसके पेड़ में, जिसको हम गोंद के तौर पर जानते हैं कि ये झाऊ का गोंद है, लेकिन वह शक्कर होती है, शर्करा होती है और वह मीठी लगती है। हम इसे बड़े चाव से खाते हैं और इस शर्करा में चालीस बयालीस प्रतिशत टेनिन पाया जाता है और इसकी शर्करा में बहुत ही ग्लूकोज की मात्रा होती है, ग्लूकोज पाया जाता है और यह द्राक्षा शर्करा के नाम से जाना जाता है। इसको मोई चच शर्करा और द्राक्षा शर्करा के नाम से जाना जाता है। इसके पत्ते में टर्मेरिक नामक ग्लूकोसाइड पाया जाता है। यह झाड़ी नुमा वृक्ष होता है। इसके पत्ते पतले और लंबे होते हैं, गोल गोल होते हैं, पत्ते नहीं दिखाई देते हैं, जैसे कि लगेगा कि गोल गोल रेशे टाइप का होता है और हरा हरा होता है। इसको देख लीजिए, पहचान लीजिए, ये झाऊ का पेड़ है जो हम आपको दिखा रहे हैं। और इसमें फूल सफ़ेद और गुलाबी होते हैं। एक होती है प्रजाति जिसमें सफ़ेद फूल आते हैं और एक प्रजाति होती है जिसमें गुलाबी फूल आते हैं, लेकिन दोनों एक ही तरह के होते हैं। पहचान में इतना है जिसमें गुलाबी फूल आते हैं उसकी टहनी गुलाबी कलर की होती है और जो सफ़ेद होती है वह जो टहनी सफ़ेद कलर की होती है। यही इसमें पहचान है। ये जो हम आपको दिखा रहे हैं गुलाबी फूलों वाला झाऊ है, तो ये कई प्रकार की बीमारियों में काम आता है। <coughs> मित्रों, और इसकी जो तने से जो है हमारे यहाँ घर में जो है उपयोगी सामान भी बनाया जाता है। इसकी शाखाओं से डालियाँ बनाई जाती हैं। डाली में जैसे सब्जी वब्जी रखी जाती है उस प्रकार की डालियाँ तैयार की जाती हैं और यह कई प्रकार की बीमारियों में भी लाभदायक है। झाऊ का पेड़, इसको बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसको प्लीहा शोथ में उपयोग में लाते हैं। झाऊ प्लीहा को संकुलित संकुलित करता है। प्लीहा अगर बढ़ा है तो उसको संकुचित करता है तथा बढ़ने से रोकता है और रक्त शोधक होता है, रक्त स्तंभन होता है, संग्रहणी में फायदेमंद है, शोथ में, कुष्ठ में लाभकारी है। शीघ्र पतन में झाऊ के पत्तों का रस और शहद मिलाकर यदि एक माह तक सेवन किया जाए तो शीघ्र पतन की समस्या, जिसे परमेच्योर इजैकुलेशन हमारे पुरुष भाई परेशान रहते हैं, वो परमेच्योर इजैकुलेशन की समस्या से आपको निजात मिलेगी झाऊ की पत्तियों के रस से। झाऊ के पत्तियों का रस और शहद मिलाकर 10 मिली की मात्रा में अगर सुबह शाम लिया जाए तो आप इस परेशानी से निजात पा सकते हैं। दोस्तों, ये आजमाया हुआ और बहुत ही अच्छा नुस्खा जो हम आपको बता रहे हैं। यह अनुलोमन में भी फायदेमंद है, लेखन स्वरोधक है, प्रत्सयाकाश शुगर रोधी, बुखार रोधक और इसकी शक्कर को खाने से शौच आसानी से हो जाता है। जो इसकी शर्करा है, अगर इसको हम प्रयोग में लाते हैं तो हमें शौच की समस्या से दिक्कत, जैसे मान लो आपको कड़ी टट्टी होती है, टट्टी में परेशानी होती है, मल त्यागने में दिक्कत होती है, तो इसकी शर्करा बहुत ही फायदेमंद है। बालकों को कब्ज होने पर भी इसकी शर्करा का सेवन आप करा सकते हैं, यह बहुत ही फायदेमंद है। मित्रों, सेवन विधि इसकी है स्वरस 10 से 20 मिली, इसके रस को आप 10 से 20 मिली ले सकते हैं। चूर्ण को 2 से 5 ग्राम ले सकते हैं, पत्ते का चूर्ण 3 से 4 ग्राम ले सकते हैं और शर्करा का सेवन 10 से 30 ग्राम तक आप आसानी से इसको प्रयोग में ला सकते हैं। तो मित्रों, आज हमने आपको रेतीले स्थानों में पैदा होने वाला झाऊ, जिसके बारे में आपको जानकारी दी है, ये झाऊ झौआ के नाम से जानने वाला पेड़ आपके यहाँ नदियों के किनारे झाड़ जंकालों में देखने को मिल जाएगा। जहाँ पर बालुई रेतीली मिट्टी होती है वहाँ पर ये आसानी से पनप जाता है और इसको <coughs> कहीं बोने और लगाने की ज़रूरत नहीं होती है, अपने आप झाड़ के रूप में तैयार हो जाता है। तो आज हमने आपको झाऊ के फ़ायदे के बारे में जानकारी दी है। हमारा वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो एक लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पुश करें, ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करें ताकि सबसे पहले वीडियोस हमारा आपको मिले। तो मित्रों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलेंगे एक अच्छे वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, धन्यवाद।